मुझे पता है आपने बहुत सारे अमीर वर्स गरीब टाइप के वीडियो यूट्यूब पे देखे होंगे लेकिन मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि ये वीडियो थोड़ा अलग होने वाला है मैंने बहुत सारी बुक्स पड़ी हैं इस टॉपिक पे और मैंने बहुत सारे इंटर्व्यू सुनें अमीर और सक्सेस्फुल लोग है और मैंने पाँच चीजे समझी है जो अमीर लोगों को गरीब लोगों से अलग बनाते हैं लेकिन ये वीडियो अलग इसलिए होने वाला है क्योंकि इन पॉइंट्स के अलावा हर पॉइंट के एंड में मैं आपको बताऊंगा एक प्राक्टिकल टिप कि आप इन चीजों को अपनी लाइफ में आज कैसे अपलाई करना शुरू कर सकते हैं हे गाइस वेल्कम बाक टो लाइव यान और चलिए सीधे वीडियो शुरू करते हैं तो पहला पॉइंट है कि अमीर लोग टाइम को पैसे से जाधा वाल्यू करते हैं दीन ग्राजियोसी जो एक मल्टी मिलनेर रियल इस्टेट इन्वेस्टर इंवेस में और एक अथर भी हैं उन्होंने एक बार कहानी बताइती कि कैसे उनको समझ में आया डिफरेंज अमीर और गरीब लोगों के सोचने के तरीके में एक बार वो एक प्रॉपर्टी बेचना चाह रहे थे और उसको वो सही करना चाह रहे तो उसके लोन की सफाई वो एक लड़के से आता तब ही डीन के फादर एकदम से आये अपने बेटे को देखने के लिए जैसे ही उन्होंने देखा कि एक अंजान लड़का उनका लौन साफ कर रहा है वो एकदम से बहुत नाराज हो गया वो डीन क्यूपिट चिलाने लगे वो कहने लगे वह बेटा तुम इतने अमीर बन गई कि अब तुम अपना लौन भी खुद से नहीं साफ कर सकते हैं और उसी टाइम डीन को समझ में आया डिफरेंस उसमें और उसके पापा के सोचने के तरीके में क्योंकि बात तो ये थी कि डीन के पापा भी बिजनसमान तो थे हैं लेकिन वो इतने सालों से बिजनस क करने से अच्छा है कि वो एक घंटा अपना बचा लें और किसी और को वो काम दे रहें दीज डॉलर तो बाद में भी कमाई जा सकते हैं लेकिन वो एक घंटा आपको कभी वापस नहीं मिलेगा तो मेरी प्राक्टिकल टिप आपके लिए है कि अपनी लाइफ में ऐसे एरिय बचा पाएं जबकि वो बड़ी आसानी से ओला या उबर करके घर जा सकते हैं बस थोड़े और जादा पैसे देने होते हैं जब भी आपके लाइफ में इस तरह की डिसिजन्स हो तो आपको अपने आप से पूछना चाहिए कि अगर मैं घर जल्दी पहुँचिया तो क्या म अब का थाइंब की आपके पैसे से जाधा वालीविज है कि गरीब लोग एक्सक्यूज डूटे हरने के लिए और अमीर लोग जीथने के लिए में काफ़ी कॉमन कहानी है अमीर लोग के साथ कि वो कोई ऐसी चीज कर देते हैं जिसके बारे में हम सब लोगों ने सोचा होता जहात है लोग जब वो एक YouTube चानल स्टार्ट करने के बारे में सोचते हैं तो वो सोचते हैं कि वो क्यों नहीं सक्सीड करेंगे तो कि उनकी आवाज नहीं अच्छी है, उनकी शकल नहीं अच्छी है तो वो स्मार्ट नहीं है या फ़नी नहीं है वो excuses ढूंटें fail करने के लिए लेकिन अमीर लोग हमेशे excuses ढूंटें जीतने के लिए वो सोचते हैं कि हाँ मेरी आवाज हो सकते है ना अच्छी हो लेकिन मैं अपना content बहुत अच्छा बनाऊँगा या हाँ मैं बहुत smart नहीं हूँ लेकिन मैं और लोगों से सीख के और जादा smart बन सकता हूँ यही चीज बिजनेस में भी लागू होती है जहात है लोगों के पास business ideas तो होते हैं लेकिन वो अपने दिमाग में ही अपने आपको fail कर लेते हैं क्योंकि वो अपने लिए excuses बनाने लगते हैं अब यह बात जरूर ध्यान में रखिया कि मैं आपको unrealistic होने के लिए नहीं बोल रहा हूँ आपको practical भी होना चाहिए लेकिन आपकी energy वहीं जाती ही जहां आपका focus जाता है और अगर आप failure पे focus करेंगे तो आपको failure ही मिलेगा अगर आप success पे focus करेंगे तब आपको success मिलेगा तो आपकी लिए practical tip यह है कि एक goal के बारे में सोची जो आप अपनी life में achieve करना चाहते हैं कोई बहुत बड़ा unrealistic goal नहीं एक छोटा सा normal goal जो आपको लगता है कि आप अगले एक साल में achieve कर सकतें अगर आप मेहनत करें मान लीजे कि अगले साल में एक extra एक लाख रुपे आड़ करना अपनी income को या 10 या 20 केजी अपने weight से घटाना अब एक list बना लीजे सारे reasons की कि आप succeed क्यों करेंगे और जितनी भी reasons आपके दमाग में आए उनको लिख लीजे और इस list को हर रोज देखी जब आप सुबा उठते हैं मैं आपको promise करता हूँ कि आपकी life बदल जाएगी 3rd point है कि अमीर लोगों को leverage का मतलब पता है बचपन में आपने शायद seesaw पे खेला होगा जो एक road होता है उसको lever बोला जाता है और आप एक side पे बैठ सकते हैं और दूसरा side वाला इंसान उपर उठेगा अगर आप उस इंसान से भारी हैं अब मैं यहाँ पर आपको physics सिखाने नहीं आया हूँ मैं बस आपको यह समझाना चाता हूँ कि जस तरीके से आप अपना weight use कर सकते हैं किसी को seesaw पे हिलाने के लिए उसी तरीके से आप अपनी skills को use कर सकते हैं दुनिया को हिलाने के लिए मैं आपको एक example देता हूँ मालीज़े कि आपके पास सिफ एक skill है आपको accounting आती है अब आप एक accountant है तो आप बहुत साए लोगों से मिलेंगे जो अलग-अलग तरीके की profession में होंगे तो आप अपनी accounting skill को use करके किसी ऐसे इंसान के पास आ सकते हैं जिसको शायद public speaking आती हो आप उनको बोल सकते हैं कि यार मैं तुमाई taxes free में कर दूँगा मैं तुम्हें accounting के बारे में हर चीज़ बता दूगा बस तुम मुझे public speaking सिखा दो अब ये करके आपके पास दो skills हो जाएंगी accounting और public speaking अब आप public speaking को use करके coaching class शुरू कर सकते हैं accounting के लिए अब अपनी class में आप और 20-30 students से मिलेंगे उनसे आप नई नई skills सीख सकते हैं और इसी तरीके से आप और skills अपने अंदर add करते रहेंगे और धीरे धीरे यही skills आपके लिए और leverage बन जाएंगी और इससे आपको और opportunities मिल जाएंगी तो practical tip आपके लिए यह है कि अपनी leverage identify करिये मेरी leverage शुरुआत में public speaking थी फिर वो animation बन गई और अब वो मेरा YouTube channel है हो सकता है आपकी leverage programming हो या हो सकता है आपके पास बहुत ज़्यादा पैसे हो और पैसे भी एक तरह की leverage होती है अगर आपके पास कोई leverage नहीं है तो आप एक skill पे काम करना शुरू कर दीजे जिससे आप अपनी leverage बना सकते है अगला point है कि अमीर लोगों की passive income होती है देखो सच बात तो यह कि जाहतर अमीर लोग एक salary के लिए नहीं काम कर रहे होते है उनकी हमेशे किसी ना किसी तरह की passive income होती है उनके पास जाहतर टाइम एक ऐसा business होता है जो बिगेर उनके काम करे भी उनको पैसे कमा के देगा point तो यह है कि हम सब लोगों के पास 24 घंटे ही है दिन में और maximum हम लोग 10 घंटे एक दिन में काम कर सकते है और मालीजे maximum हम लोग दिन में 10-12 घंटे ही काम कर सकते है तो जब तक आप salary के तौर पे अपने time के exchange में पैसे कमाएंगे तब तक आप अमीर नहीं बन पाएंगे क्योंकि आपके पास limited amount of time है अब मुझे पता है काफी लोग कुछ examples देंगे जैसे सुंदर पिचाई कि देखो इसकी तो इसने करोणों की सालरी है देखो कुछ exceptions होते हैं लेकिन जातर अमीर लोग अमीर इसलिए बने क्योंकि उनके पास ऐसे businesses है जो उनके बिना भी काम करते है अब passive income का basically मतलब यह है कि आपको बिगयर कुछ काम करें पैसे मिलेंगे अब इस term का मतलब थोड़ा गलत सेंस में भी लोग ले लेते हैं कि उनको लगता है कि मुझे महनत करनी नहीं पड़ेगी आपको महनत तो करनी पड़ेगी लेकिन पॉइंट यह है कि आपको बिस एक मशीन बनानी होगी शुरुआत में महनत करके एक दो साल और फिर वो मशीन अपने आप काम करती रहेगी और आपको पैसे देती रहेगी तो for example एक YouTube चानल भी एक passive income हो सकता है आपको मशीन तो बनानी पड़ेगी 100-100-200 वीडियो तो बनाने पड़ेंगे लेकिन एक बर जब आपने बना दिया तो वो वीडियो उस पर व्यूज आते रहेंगे और उस व्यूज पर आपको पैसे मिलते रहेंगे चाहे आप फिर से काम करें या नहीं करें इसी तरीके से अगर आपकी एक फार्मेसी है अगर आप उस फार्मेसी में एक मैनेजर और कुछ एमप्लोईज रख दें तो वो बिजनेस आपके पैसे कमाता रहेगा अगर आप काम करेंगे या नहीं पिर आप वहीं के profits लेके एक दूसरी दुकान खोल सकते हैं और इसी तरीके से आप कई सारी दुकाने खोल सकते हैं तो practical tip आपकी लिए यह है कि एक नया source सोची अपने लिए कि आप कहाँ passive income कमा सकते हैं कोई बहुत बढ़ी चीज भी होने की ज़ारत नहीं है आप सिर्फ इतना भी सोच सकतीं कि आप महीने में 1000 रुपे स्टॉक्स में इंवेस्ट करके उसको ग्रो करने ही कोशिश करेंगे लास्ट पॉइंट है गरीब लोगों को अमीर दिखने का बहुत शौक होता है लेकिन अमीर लोगों को असली में अमीर बनने का शौक होता है काफी लोग होते हैं जिनकी बहुत ज़ादा सेलरी भी होती है लेकिन तब भी उनके पास कोई इंवेस्मेंट्स नहीं होते हैं और बैंक बैलन्स उनका जीरो होता है वो इसलिए क्योंकि उनको फर्क पड़ता है कि वो अमीर दिखते हैं या नी तो वो सारे पैसे खर्च कर देते हैं अच्छे कपड़ों पर और लेटस आइफोन पर एक अमीर माइंडसेट वाला इंसान उसको फर्क नहीं पड़ता है कि वो अमीर दिखता है या नी वो अपना पैसा अच्छी तरीके से invest करता है और फिर उस profit से वो थोड़ा बहुत luxury खरीदता है अब मैं ये नहीं कहारा हूँ कि एक iPhone आपको नहीं खरीदना चाहिए अगर आप उसको afford कर सकते हैं लेकिन सिर्फ show off करने के लिए ये काम ना करिये तो practical tip आपके लिए ये है कि अपना पैसा किसी भी चीज़ पर खर्च करने से पहले ये सोची कि आप उसको खरीद रहें show off करने के लिए या आप उसको खरीद रहें इसली क्योंकि वो चीज़ आपको सच में दिल से चाहिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही मैं होब करता हूँ ये points आपके लिए practical थे और आपको help करेंगे प्लीज उस like बटन को click करिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और subscribe जरूर करिएगा इसी तरह की life improvement के वीडियो उसके लिए अभी के लिए बस इतना ही and thanks for watching